You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। True Beauty के एपिसोड नंबर वन में आपका स्वागत है। यदि आपको ये एनिमे बहुत ही पसंद आता है तो हमेशा की तरह आप इस पे comment करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो इसका अगला एपिसोड मैं बहुत ही जल्द लेकर आऊंगा। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम एक लड़की को देखते हैं जो यहाँ पर मैसेज टाइप कर रही होती है कि मैं ऐसी क्यों दिखती हूँ। वो जो है बहुत ही बुरी अपने आप को मानती है। जब वो स्कूल के अंदर जाती है तो वो बहुत ही अच्छी दिखती नहीं है। साथ में उसे हॉरर मूवी देखना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। साथ में हॉरर हॉरर जो कॉमिक होती है वो भी वो बहुत ही ज़्यादा पढ़ती है, यानी एक तरह से ये ओटाकू है। फिर हम देखते हैं जब वो स्कूल के अंदर जाती है तो उसे बहुत ज़्यादा बुली किया जाता है। स्कूल के कैंटीन में वो डम्पलिंग लेकर जब बाहर की तरफ आ रही होती है तो गलती से वो नीचे गिर जाती है। स्कूल के अंदर कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आता है। वो यहाँ पर लाचार दिख रही होती है बेचारी। फिर हम देखते हैं कि सभी स्टूडेंट जो होते हैं उसकी वीडियो बनाना स्टार्ट कर देते हैं उसकी हेल्प करने की जगह। हम देखते हैं एक लड़का वहाँ पर आता है और कहता है, क्या तुम हैवी मेटल वाला म्यूजिक सुनती हो? वो बहुत ही ज़्यादा खुश होती है। उसे लगता है कि उस लड़के को भी वो पसंद है हैवी मेटल का म्यूजिक, तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है। इसीलिए उसे वो दो टिकट देती है और कहती है, क्या तुम मेरे साथ कंसर्ट में चलना चाहोगे? उसे लगता है कि आज का दिन उसके लिए बहुत ही अच्छा है क्योंकि आज वो बहुत ही अच्छे से लड़के से मिली है। फिर हम देखते हैं उस स्कूल में शाम को जहाँ पर एक लड़की आती है उसे मार रही होती है। ऐसा वो इसलिए कर रही होती है क्योंकि जिस लड़के से वो मिली थी कैंटीन में वो उसका बॉयफ्रेंड होता है और वो उसे कहती है, तुम अपनी शक्ल लेकर यहाँ से चली जाओ, मेरे बॉयफ्रेंड से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो लोग उसे बहुत ही ज़्यादा मारते हैं। वो लड़की कहती है, अगर तुम्हें मेकअप करना नहीं आता है तो तुम इतना सारा मेकअप लगाती क्यों हो, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा, यहाँ से चली जाओ। फिर हम देखते हैं कि वो उसकी फ़ोटो खींच लेते हैं जिसे वो सोशल मीडिया पर डालना चाहते हैं। वो उसका फ़ोन लेने की कोशिश करती है ताकि वो फ़ोटो को डिलीट कर सके, बट हम देखते हैं इसके चक्कर में उसके नाखून से उसके चेहरे पर लग जाता है। अब वो लड़की बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और प्रिंसिपल को ये बात पता चल जाती है। वैसे मैं जिस लड़की के बारे में बात कर रहा हूँ उसका नाम लिम होता है। लिम यहाँ पर प्रिंसिपल ऑफिस के अंदर आती है जहाँ प्रिंसिपल कहती है कि तुम बहुत दिनों तक स्कूल के अंदर नहीं रह सकती हो क्योंकि तुम बहुत ही ज़्यादा फाइट करती हो। एक्चुअल में लिम फाइट नहीं करती है, उसके साथ रहने वाले स्टूडेंट उसे बुली करते हैं और साथ में कंप्लेंट भी कर देते हैं उसी की। लिम जो होती है उदास होकर घर पर बैठी होती है, बट वो चाहती है कि वो इतनी जल्दी हार नहीं मानेगी।
वो हार मानने वाली लड़कियों में से नहीं है। वो डिसाइड करती है कि मैं जो हूँ कुछ ना कुछ तो करने वाली हूँ। वो यहीं बेड पर लेट जाती है, तभी एक मैसेज किसी की तरफ से आता है जिसके अंदर एक लिंक होता है। उस लिंक को जब वो ओपन करती है तो उसके अंदर मेकअप किस तरह से किया जाता है ये बताया गया होता है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि मेकअप जो होता है वो आर्टिफिशियल तरीका है अपने ब्यूटी को इंक्रीज करने का। वैसे आप जब पैदा हुए थे तभी ब्यूटीफुल थे। ये मेकअप लगाने के बाद अगर आपको कोई पसंद कर रहा है तो वो एक्चुअल में आपको पसंद नहीं कर रहा है, क्योंकि आपका ये ट्रू चेहरा नहीं है। शायद इसीलिए इसका नाम True Beauty दिया गया है। एक्चुअल में ये लड़की बहुत ही ब्यूटीफुल है, बट अपने आप को मानती नहीं है। वो मेकअप लगाती है और कहती है यही मेरा एक नया गोल है। वो स्कूल को भी चेंज कर देती है क्योंकि प्रिंसिपल ने कहा था कि उस स्कूल के अंदर वो दोबारा नहीं पढ़ सकती और वो भी चाहती है कि वो स्कूल के अंदर दोबारा नहीं जाए। कुछ ही दिनों में वो सही से मेकअप करना सीख जाती है और उसके बाद वो स्कूल चेंज करके एक नए स्कूल के अंदर जाती है जहाँ पर उसका ट्रांसफ़र हुआ होता है। हम देखते हैं कि सभी लड़के उसे देखकर कहते हैं कि ये तो वही नई स्टूडेंट है, कितनी अच्छी है। सभी लड़कियां भी उसे जल रही होती हैं क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल होती है। स्कूल के अंदर जाते ही उसके दो दोस्त बन जाते हैं जहाँ पर वो अपना नाम उन्हें बताती है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो चुकी है क्योंकि आज सभी लोग उसे जो है लाइक करते हैं और स्कूल के जो ग्रुप है उसके अंदर भी उसकी तारीफ होती है। तो कहीं ना कहीं इस मेकअप ने उसको जो है बहुत ही हौसला बढ़ा दिया है और वो बहुत ही आसानी से अब बात कर सकती है। यहाँ पर उसकी दोस्त कहती है चलो कैफेटेरिया में चलते हैं जहाँ पर हम डम्पलिंग खाएंगे। डम्पलिंग का नाम सुनते ही वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि वो पुराने स्कूल में जब होती है वहाँ डम्पलिंग लेने के लिए जब जा रही होती है तभी वो इंसिडेंट हुआ था, इसलिए वो नहीं चाहती कि वो वहाँ पर जाए, इसलिए वो बहाना करती है मुझे लगता है कि हमें कुछ और करना चाहिए। फिर वो दोस्त उसकी मान जाती हैं और वो बताती हैं कि तुम डिपार्टमेंट में सबसे ज़्यादा प्रीटी हो, तुम्हें सब लोग तारीफ करते हैं। हम देखते हैं कि दो लड़के एक लड़के से बात कर रहे होते हैं जिसका नाम हैन होता है। वो हैन को बताते हैं कि देखो हमारे स्कूल में सबसे अच्छी लड़की आई हुई है, जो लिम है उसके बारे में ही वो बात कर रहे होते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं जब लिम घर पर जाती है तो उसका भाई यहाँ पर आता है और कहता है देखो यही तुम्हारा ट्रू चेहरा है, और ऐसा बोलकर वो उसके रियल फेस की फोटो को खींच लेता है और वो उसे ब्लैकमेल करने लग जाता है। वो उसको जो है अपनी पूरी पॉकेट मनी उसे देनी पड़ती है। फिर वो बाहर निकल जाती है और सोचने लग जाती है कि किस तरह का मेरा भाई है। फिर हम देखते हैं कि वो एक स्टोर के अंदर जाती है क्योंकि उसे हॉरर बुक जो है पढ़ना बहुत ही अच्छा लगता है, वो लेने के लिए आई होती है। तभी वहाँ पर एक लड़का उसे मिलता है, वो जो है सेम बुक को लेने के लिए आया होता है। वो कहता है पहले मैंने इसे देखा है तो मैं इसे लेकर जाऊंगा, बट वो कहती है कि नहीं इसे मैं बहुत ही ज़्यादा पसंद करती हूँ इस बुक को, तो मुझे दे दो, और मैं तुमसे बड़ी ओटाकू हूँ, यानी मैं इस बुक की सबसे बड़ी फ़ैन हूँ, तो तुम्हें जो है मुझे दे देना चाहिए। तो वो कहता है नहीं मैं नहीं दूंगा। तो वो कहती है अब बताओ मुझे वॉल्यूम वन के अंदर 42 पेज पर क्या था।
तो लड़का कहता है कि मुझे पता है उसके अंदर एक मॉन्स्टर था। इस लड़के का नाम सुहो होता है। सुहो भी यहाँ पर बहुत बड़ा ओटाकू है क्योंकि वो इस कॉमिक को बहुत ही अच्छे से जानता है और वो पढ़ता है। हम अब देखते हैं कि वो उसे लेकर जाने लग जाता है। वो उसे रोक नहीं पाती है, वो उसे बोलती है कि प्लीज़ मुझे ये दे दो, बट वो उसे देता नहीं है। अब यहाँ पर लिम को कॉमिक तो नहीं मिलती है तो वो बहुत ही ज़्यादा उदास हो जाती है और फिर से घर पर चली जाती है। अगले दिन फिर से वो मेकअप करके स्कूल में पहुँचती है, जहाँ पर उसके दो दोस्त उससे मिलते हैं और वो उसे गुड मॉर्निंग कहते हैं। लिम उनके पास आती है और बहुत ही अच्छे से बात करना स्टार्ट कर देती है। तभी वो देखती है वो सेम लड़का जो बुक स्टोर में था, यानी वो सुहो की बात कर रही है, वो उसके आगे से गुजरता है। तो वो सोचने लग जाती है कि ये तो बुक स्टोर वाला लड़का है, वो यहाँ पर क्या कर रहा है। उसकी दोस्त बताती हैं कि ये लड़का जो है अपने नए स्कूल के अंदर आया हुआ है, ये भी ट्रांसफ़र स्टूडेंट है। लिम यहाँ पर घबरा जाती है क्योंकि जब वो उससे बुक स्टोर में मिली थी तो उसने कोई मेकअप नहीं किया था। अब वो सोचती है कहीं ये मुझे पहचान ना ले। इसी बात से वो बहुत ही ज़्यादा घबरा रही होती है। वो सोच रही होती है कहीं स्कूल के अंदर सभी ये ना कहें कि तुम्हारे डबल डबल फेस हैं। ये सोचते हुए वो घबरा ही रही होती है। तभी उसकी दोस्त यहाँ पर आती है और कहती है तुम्हें जो है तो अपने ब्यूटीफुल चेहरे का इस्तेमाल करना चाहिए। यहाँ पर एक कंपटीशन होगा जहाँ पर तुम जो हो अपने चेहरे को दिखाओगी और उस कंपटीशन को जीत जाओगी, जिससे कि तुम पूरे स्कूल में बहुत ही ज़्यादा फेमस हो जाओगी। फेमस होना तो सबके लिए सपना होता है। यहाँ पर जो लिम होती है बट वो घबरा रही होती है। वो घबराने का कारण ये होता है कि अगर वो फेमस होगी तो सभी लोग उसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे और कहीं उसका रियल चेहरा सामने ना आ जाए, इसीलिए वो डर रही होती है और अपने दोस्तों को कहती है कि नहीं, मुझे इसके अंदर हिस्सा नहीं लेना है, मुझे अपने पढ़ाई पर ध्यान देना है। उसकी दोस्त कहती है कोई बात नहीं, तुम जो हो इसके बारे में और पढ़ सकती हो, उसके बाद तुम मुझे बता देना, अभी कोई जल्दी नहीं है। फिर वो अपने घर चली जाती है। घर पर जाकर एक कॉमिक को पढ़ रही होती है जिसमें एक डबल फेस वाली लड़की होती है। उसको पढ़कर वो सोचती है कि ये तो मेरे बारे में ही बात कर रहे हैं इस कॉमिक के अंदर, और वो कॉमिक यहीं पर ख़त्म हो जाता है। तो कॉमिक लेने के लिए स्टोर में दोबारा से जाती है। इस बार वो उस लड़के को देख रही होती है सुहो को, कि कहीं वो यहाँ पर ना आ जाए सेम कॉमिक को लेने के लिए। इस बार वो दिखता नहीं है तो वो जल्दी से जाती है और उस बुक को जैसे ही टच करती है, हम देखते हैं सुहो यहाँ दोबारा आ जाता है। वो सेम बुक को उठा लेता है। वो कहता है ये बुक मुझे चाहिए। इस बार यहाँ पर लिम को पता होता है कि ये ऐसी स्कूल का स्टूडेंट है तो ज़्यादा वो बात नहीं करती है। वो कहती है वैसे भी मैं इस बुक को पढ़ चुकी हूँ तो तुम इसे ले सकते हो, और वो यहीं पर जा रही होती है अपने घर पर दोबारा से। बट घर पर जाते हुए इसका ईयर प्लग यहीं पर गिर जाता है, जिसे सुहो उठा लेता है और फिर वो ले जाता है। फिर हम देखते हैं कि वो रोते हुए दोबारा से घर पर जा रही होती है। वो कहती है कि पता नहीं ये सुहो दोबारा दोबारा यहाँ पर स्टोर में क्या करने आ जाता है, हर बार ये मुझे मिल जाता है, मैं इससे दोबारा कभी नहीं मिलने वाली हूँ। बट वो जो है अगले ही दिन उसकी दोस्त सुहो से मिलाने के लिए इसे लेकर आ जाती है। वो जहाँ पर देखती है सुहो को, वो समझ जाती है कि ये तो वही लड़का है।
अब वो डरती है कहीं ये समझ ना जाए कि मैं वो बुक स्टोर वाली लड़की हूँ, इसीलिए यहाँ पर लिम कहती है कि मैं तो इससे पहली बार मिली हूँ। बट वो जो है लड़का सुहो कहता है कि मैं तो इससे पहले मिल चुका हूँ। तो वो यहाँ पर रोने लग जाती है मन ही मन और कहती है ये बिल्कुल इडियट है। लिम यहाँ पर ज़्यादा देर रुकती नहीं है, वो कहती है चलो अब मैं जो हूँ यहाँ से जा रही हूँ, कल मिलती हूँ। फिर हम देखते हैं कि वो बाहर आकर यहाँ म्यूजिक सुनने का कोशिश करने लग जाती है। जब वो देखती है कि उसका ईयर प्लग एक मिसिंग है तो वो सोचती है कि पता नहीं वो कहाँ पर गिर गया। तभी हम देखते हैं सुहो यहाँ पर आता है, कहता है हैवी मेटल वाला म्यूजिक सुन रही हो तुम, और वो साथ में दिखाता है उसका ईयर प्लग। वो उसे देखती है और चौंक जाती है। वो सुहो कहता है कि तुम वही लड़की हो जो बुक स्टोर में मुझे मिली थी, ये तुम बुक स्टोर में गिरा कर आ गई थी। अगर आप देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। ये वीडियो यहीं पर खत्म होता है, तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।